जी अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो स्पेशल बिगिनर्स के लिए है, वो लोग जो रिक्वेस्ट करते थे Semrush का KeywordResearch का ट्यूटोरियल प्लीज़ प्रोवाइड कर दें, तो ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है। अगर आपको नहीं पता या आप मजीद लर्न करना चाहते हैं then this video is for you. तो अभी चलते हैं स्क्रीन पे, मैं आपको दिखाता हूँ कि Semrush के कौन कौन से यूजेज हैं, आप किस तरह से डिफरेंट पर्पजेज के लिए इसको यूज़ कर सकते हो। तो अभी यहाँ पे Semrush में आ गए। यहाँ पे आने के बाद फर्स्ट ऑफ ऑल आपने जाना है कीवर्ड मैजिक टूल में। अब कीवर्ड मैजिक टूल बेसिकली आपको मिलियंस ऑफ कीवर्ड सजेशंस दे देगा। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे लिखते हो how to make T, या फिर आप जस्ट ये लिख देते हो can you से रिलेटेड जितने भी वर्ड्स कीवर्ड्स बनते होंगे यूएस की डाटाबेस के अंदर मुझे वो निकाल के दो। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब आपके पास एक मिलियंस में कीवर्ड्स की लिस्ट आएगी, 9.8 मिलियन कीवर्ड्स आए हैं। अब आप इसमें से ये कहते हो ऐसा करो, केडी का फिल्टर लगाते हैं, 0 से 100 केडी का फिल्टर होता है, तो जो सबसे आसान कीवर्ड्स है ना सिर्फ मुझे वो दे दो। तो वेरी ईजी वाले 0 से 14 केडी के अंदर आते हैं, उसको यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ तो मेरे पास अब जो कीवर्ड्स आए हैं वो तकरीबन थर्टी थाउजेंड कीवर्ड्स ऐसे जिनका कंपटीशन अकॉर्डिंग टू Semrush बहुत लो है। अब Semrush का keyword competition analysis is a different thing, आपको स्टिल मैनुअल एनालिसिस करना पड़ता है। तो मैनुअल एनालिसिस का प्रोसेस होता क्या है, आप कीवर्ड को गूगल में सर्च करते हो और सर्च करने के बाद देखोगे कि भाई टॉप फाइव स्पॉट्स के अंदर कौन रैंक कर रहा है, क्या ऐसी साइट्स हैं जिनको आपकी एक फ्रेश साइट या आपकी एक नई वेबसाइट बीट कर सकती है, या पावरफुल साइट्स हैं जिनको जिनके बारे में आपको लगता है कि आप उनको बीट नहीं कर सकोगे। तो ये चीज़ टूल के ऊपर डिपेंड नहीं होनी चाहिए कभी भी। रेफरेंस लो, आइडिया लो, आसान हो जाता है आपके लिए वो कीवर्ड्स पकड़ना, क्योंकि ऑलरेडी हमने एक केडी वाइज उनको सॉर्ट कर लिया है। तो अब यहाँ से अगर आप कीवर्ड निकालोगे तो वो ज़्यादा जल्दी मिल सकते हैं आपको, ठीक है। तो यहाँ पे अगर फॉर एग्जाम्पल पहला कीवर्ड है, आप इसको सर्च करते हो कंट्रोल सी करके एंड यहाँ पे आपने इसको सर्च करना है। अब इस कीवर्ड को सर्च करने के साथ यहाँ पे मैं एक और टूल भी यूज़ करता हूँ बार का, एच रेफ बार का, जो मुझे हेल्प करता है डिस्कवरी में पूरी की पूरी साइट्स डिस्कवर करने में, जिसको मैं बाद में पूरी की पूरी निच में कंसिडर कर सकता हूँ, ठीक है। वो कैसे, यहाँ पे डी आर सिक्सटी आ रहा है, यहाँ पे सर्च ट्रैफिक सिक्सटी नाइन आ रहा है। इसी तरह हम आगे चले जाते हैं तो ये देखें फिफ्टीन डी आर की साइट आई है। तो हम यूजुअली ये कहते हैं less D R high traffic वाली साइट्स, तो हाई ट्रैफिक से मुराद इसकी एट पॉइंट सिक्स के ट्रैफिक है, कंसिडरेबल है, और भी अभी बहुत कुछ मिलेगा। ये तो पहला कीवर्ड है। तो इस तरह की जो साइट्स होती हैं वो अगर आपको मिल जाती हैं तो चांसेस होते हैं कि उनके ऊपर ऐसे कीवर्ड्स जो कि पचास, सौ, दो सौ भी हो सकते हैं वो आपको मिलेंगे। अगर तो आप उनको अगर काम करते हो, टारगेट करते हो, तो आपको जल्दी ट्रैफिक मिल सकती है। आप सपोज करें आप किसी क्लाइंट के लिए काम करना चाहते हैं, वो क्लाइंट ट्रैफिक चाहता है, तो इस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ आप अगर दो मिनट में निकाल के उनको दे दें तो बताएं कितना बड़ा उन, उनके लिए ये काम आसान हो जाएगा। इसी तरह आपको अगर अपनी वेबसाइट के लिए भी ये चीज़ करनी है तो मुझे बताएं आपको अपॉर्चुनिटीज़ कितनी जल्दी मिल सकती हैं कि भाई ऐसे कीवर्ड्स डायरेक्टली मिल जाएंगे जिनके ऊपर ट्रैफिक आ रही है और वैलिडेटेड है कि गूगल से वो ट्रैफिक ले रहे हैं, बट एनालिसिस करने के बाद ये चीज़ कंफर्म होगी। तो इसी तरह से आप वहाँ से कीवर्ड आइडियाज़ Semrush से निकाल लें, उसके बाद आप उन कीवर्ड्स को फर्दर जो है यहाँ पे आके सर्च कर करके देखें कि भाई कौन सी लो डी आर साइट्स आ रही हैं। अगर ट्रैफिक भी ज़्यादा उनका आ जाता है तो फिर वेल एंड गुड है। आगे आप जा, जाते जाएँ, देखते जाएँ, यहाँ पे देखें थ्री डी आर और टू थाउजेंड ट्रैफिक बहुत कम है, आप कोई मसला नहीं, आप और कीवर्ड यहाँ से सर्च कर लें कोई भी, और उस कीवर्ड को यहाँ पे आके अगेन आपने सर्च करके देखना है कि उसके अंदर जो साइट्स रैंक कर रही हैं, एक तो एनालिसिस कर लें, दूसरा कोई साइट उठा लें ताकि आपको पूरी की पूरी निच मिल जाए। अब अगर सपोज़ कर लें आपको कोई एक ऐसी वेबसाइट मिल जाती है जिसके अंदर आपको लगता है कि उसका डीआर कम है, पंद्रह बीस से कम डीआर वाली साइट्स को आप पिक करो, लेकिन ट्रैफिक को दस हज़ार होनी चाहिए। अब अगर मैं इस वेबसाइट को पिक करता हूँ जिसकी ट्रैफिक तकरीबन नाइन थाउजेंड के करीब है, अब अगर मेरे पास एच आर एफ ना हो, वैसे तो एच आर एफ की जो बार है ये आपको स्क्रीन पे एक नंबर आ रहा होगा, वहाँ से मिलेगी, सेलर है ये। अगर आपके पास एच आर एफ का टूल ना हो, फॉर एग्जाम्पल टूल तो काफ़ी एक्सपेंसिव है, और अगर तो आपको इसको Semrush के थ्रू चेक करना है तो वो कैसे कर सकते हो, आपने यहाँ से डोमेन का यूआरएल ले लेना है और यहाँ पे जाके Semrush में चले जाना है और उस चीज़ को कंफर्म करने के लिए कि हाँ वाकई इसमें ट्रैफिक है। यहाँ से मैं इस डोमेन को सर्च करता हूँ एंड यहाँ पे मेरे पास स्टैट्स आ गए हैं और अगर आप देखो इसकी ट्रैफिक इस वक्त twenty two thousand according to Semrush है। और यहाँ से व्यू डिटेल्स पे आप चले जाओगे एंड आपने जाना है पेजेस पे, पेजेस पे क्लिक कर दें। अब वो सारे पेजेस जिनके थ्रू इसको ट्रैफिक आ रही है ना उसकी लिस्ट आएगी। तो मज़े की बात two hundred and thirty four total pages, जिसमें से ये एक पेज सबसे ज़्यादा ट्रैफिक ले रहा है, how does a felony charge affect obtaining a passport, ठीक है। इसी तरह से आप अगर आर्टिकल्स की नेचर देखो, how does how does Tennessee understanding situation, इसी तरह से इंफॉर्मेटिव आर्टिकल्स की आपको एक लंबी लिस्ट मिली है। तो ये एक कंपेटिटर था, दो मिनट में निकला, मैंने कुछ भी नहीं किया। अपनी निच से रिलेटेड जब इस तरह से रिसर्च करेंगे, मुझे बताएं आप पाँच मिनट में कितने कंपेटिटर्स प्लस अपॉर्चुनिटीज वाले कंपेटिटर्स निकाल सकते हैं, तो बहुत ही आसान हो जाता है निच रिसर्च करना भी, KeywordResearch करना भी, ठीक है। इसके बाद Semrush का एक और फीचर है यहाँ पे। तो अभी मैंने आपको दो फीचर्स बता दिए, पहला है कीवर्ड मैजिक टूल का, दूसरा फीचर ये है जिसके अंदर जाके आप किसी भी डोमेन को रिवर्स करके वो सारे पेजेस की लिस्ट निकाल सकते हो, ठीक है। ये भी ज़ाहिर बात हमने Semrush में चेक किया है। उसके बाद अगला जो टूल है वो है कीवर्ड गैप का। आपने कीवर्ड गैप पे जाना है, यहाँ पे बेसिकली आप उसको डमी अपनी कोई भी साइट दे के बोलें ये मेरी साइट है, या चाहे वो आपकी ना भी हो, आप उसके साथ तीन और कंपेटिटर्स के उसको लिंक्स दे दें कि भाई ये तीन कंपेटिटर्स वेबसाइट्स हैं, इन वेबसाइट्स का एक दूसरे के साथ कौन से ऐसे कीवर्ड्स हैं, अनटैप्ड कीवर्ड्स हैं जो अभी तक टारगेट नहीं कर सका मैं या मेरी साइट, मुझे वो निकाल के दिखाओ। तो उसके लिए हम उसको ये कहते हैं जी कि हमारी जो वेबसाइट है, हम अपनी वेबसाइट अभी ले लेते हैं, पहले हम इसको कहते हैं जी कि हमारे कंपेटिटर्स की भी ये डोमेन है और यहाँ पर तीन कंपेटिटर्स को आप ट्रैक कर सकते हो, ठीक है। तो अभी हमें इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ कीवर्ड्स चाहिए, तो उसके लिए इसके जो भी कीवर्ड्स आए थे हम उसको गूगल में सर्च करके दोबारा देख लेते हैं। जैसे ये कीवर्ड आया था, मैं यहाँ से किसी और कीवर्ड को सर्च करता हूँ तो कुछ डिफरेंट आइडियाज़ आ जाएंगे। ये एक टेन डी आर की साइट आई है, जस्ट मैंने चूँकि रेफरेंस ही चाहिए हमें ताकि मैं आपको दिखा सकूँ आपके पास क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती हैं। तो यहाँ पे एक ये डोमेन ओपन कर लेता हूँ और एक मैं और मिलती जुलती डोमेन सिर्फ लेना चाहता हूँ जस्ट फॉर द रेफरेंस कि हमारी जो रेलेवेंट जो साइट्स हैं उनसे, जो मिलती जुलती साइट्स हैं उनसे रिलेटेड आप किस तरह से कीवर्ड्स की लिस्ट निकाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे एक और डोमेन ले लिया मैंने, मैं उसको यहाँ पे Semrush में ऐड करूँगा एंड ये वाली यहाँ पे चली जाएगी और एक और डोमेन यहाँ से हम लेंगे इसको और इसको भी कंट्रोल सी करके मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। अब मुझे अपनी डोमेन जो है उसके लिए भी कोई एक आधी डोमेन चाहिए तो वो भी मैं यहाँ से ही निकाल लेता हूँ।
वापस चलते हैं और ये वाली जो साइट है, मैं मैं कहता हूँ सपोज़ मेरी, क्योंकि ये एक दूसरे से मिलती जुलती साइट्स आई हैं तो कोई इशू नहीं है इनका। मैं कहता हूँ ये मेरी साइट है, आपको मैंने तीन कंपेटिटर्स दिए हैं, वन टू थ्री। इनको मेरी साइट के साथ कंपेयर करके मुझे बताओ कि मैं अपॉर्चुनिटीज़ किस तरह से और मज़ीद अपॉर्चुनिटीज़ मेरे लिए एग्जिस्ट कर सकती हैं। तो ये अनटैप्ड का सेक्शन आपको नीचे नज़र आएगा, आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे एक लाख चौबीस हज़ार अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास आई हैं और यहाँ पे आप डिटेल्स वगैरह, ये कीवर्ड्स का वॉल्यूम, हर चीज़ देख सकते हो। अब यहाँ पे आप अगर चाहो तो ऊपर आके आप फिल्टर्स भी अप्लाई कर सकते हो कि के डी वाइज मुझे सिर्फ आसान कीवर्ड्स ही दिखाना। और अब हम नीचे चलते हैं तो हमारे पास अनटैप्ड के अंदर उन्नीस हज़ार अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ठीक है। पाकिस्तान वॉशिंगटन एम्बेसी, इसी तरह से ब्राज़ीलियन काउंसिल। तो करते करते चूँकि हमने अभी बहुत क्विकली साइट्स ली हैं तो शायद कीवर्ड्स थोड़े से हमें समझ में भी ना आए क्योंकि हमारी पता नहीं कौन सी ये नीचे ले ली हमने, लॉ से रिलेटेड है। बट कहने के बाद कि आपको तरीका समझ आ गया, आपने अपनी वेबसाइट के साथ तीन कंपेटिटर्स को लेना है, यहाँ पे इंसर्ट कर देना जाके। उसके बाद आपको ये क्या करेगा, आपके कंपेटिटर्स के जो तीनों कॉलम्स बनाएगा, जहाँ पे जैसे इसने यहाँ पे ये बनाए हैं वन टू थ्री, ठीक है यहाँ पे। और उसके बाद ये हमें बताएगा, जैसे यहाँ पे देखो हमारी जो वेबसाइट है समर फर्म के नाम से, बल्कि नहीं हमारी वेबसाइट है द लॉ प्लेस के नाम से मैंने दी उसको नीचे, तो वो ब्लू है, ठीक है। तो ब्लू वाला जो है वो फर्स्ट हमारी साइट है, आगे वो तीन साइट्स को लिस्ट करके बता रहा है और यहाँ पे वो ग्रीन जिनको कर रहा है वो ज़्यादा अपॉर्चुनिस्टिक कीवर्ड्स हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो कि कितनी लंबी लिस्ट आई है आपके पास, ठीक है। यहाँ पे है ब्री पोस्ट ऑफिस। कहने की बात क्या है, अपॉर्चुनिटीज आपको इस तरीके से मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपने Semrush को यूज़ करना है। Semrush का स्क्रीन पे एक नंबर आएगा, ये सेलर ये भी सेल करता है, अदरवाइज आप फ्री में भी बना सकते हो। फ्री में अगर आप बनाते हो तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको Semrush के ट्रायल का एक लिंक मिलेगा, उस ट्रायल के थ्रू आप अपनी क्रेडिट कार्ड डिटेल्स दोगे, सात दिन का ट्रायल फ्री बनेगा। तो चाहे पेड ले लो चाहे फ्री ले लो, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो दैट वाज इट कि किस तरह से आप Semrush को यूज़ करते हुए रिसर्च कर सकते हैं। एक अनाउंसमेंट है यहाँ पे, बैच थ्री का गिव अवे किया तो बहुत लोगों ने क्रिटिसाइज किया था, एक तो मिला कुछ लोगों को था, सेकेंडली जो पेड स्टूडेंट्स थे उस बैच के उन्होंने कंप्लेन किया कि सर आप ऐसा क्यों कर रहे हैं। सो अब मैं एक फ्रेश न्यू कोर्स लेके आ रहा हूँ, सिर्फ फ्री ऑफ कॉस्ट, हर किसी के लिए, कोई भी एनरोल हो सकता है, बट फीस टू थाउजेंड होगी जो रिफंडेबल होगी उस केस में कि आप सब असाइनमेंट्स करेंगे जो दी जाएंगी, ताकि आप काम करने वाले हों तो आएँ, अदरवाइज आप ना आएँ। तो उसकी डिटेल्स Instagram के ऊपर ही आएंगी एज यूजुअल, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, Instagram को ज्वाइन कर लीजिए। अभी कुछ दिन तक मैं एनरोलमेंट की डिटेल्स भी रिलीज कर दूंगा Instagram के ऊपर। दैट्स इट, अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।